कौन से ऐसे संकेत है जिन से आपको पता चलेगा कि बाबा शाम जी की किर्पा आपके उपर बनी हुई है अगर इन दस संकेतों में से एक भी संकेत अगर आपको मिलता है तो जान लीजिये कि आपके उपर खाटू वाले की किर्पा है बाबाश्याम की भगवान की विशेस किर्पा है आपके उपर बाबाश्याम से जुड़े हुए दस संकेत आज मैं बताऊंगी बाबाश्याम से जुड़े हुए दस ऐसे संकेत जिन संकेतों से आप भी जान सकते हैं कि बावाश्याम की किरपा आपके उपर है या नहीं और खाटुश्याम बाबा अपनी किरपा अपने भक्तों पर कैसे करते हैं और कैसे देते हैं संकेत कि बावाश्याम हमारी पूजा अर्जना को स्विकार कर रहे हैं या फिर नहीं आज की इस वीडियो में मैं पूरी बात बताऊंगी इस वीडियो को लास तक जरूर देखें जैषρί श्याम उमीद करती हूँ आप और आपका परिवार स्वास पर कुसल मंगल होगा बावाश्याम की किरपा सदा आप सबी श्याम भगतों पर बनी रहे हम हर रोज पूजा आराधना करते हैं बावाश्याम की, भगवान की तब हमें कैसे पता चलेगा कि बाबा शाम हम पर पिरसन है या फिर नहीं, हम खाटु शाम बाबा की पूजा करते हैं, उनके आगे सुबह साम दीपक जलाते हैं, भोग लगाते हैं ताकि भगवान की किरपा हम पर बनी रहे और हमें अपने जीवन में किसी भी पिरकार की समस् पड़े, क्या आप जानते हैं कि वे हमें संकेत देते हैं, हमारे उपर बाबा की किरपा है या नहीं, तब चलिए जानते हैं आज की इस वीडियो में बाबा शाम के दस संकेतों के बारे में, जिनसे आपको भी पता चलेगा कि बाबा शाम आपके साथ है या नहीं, या फिर और आपको भी मिला है इन में से कोई एक संकेत है। कभी कभी आप देखते होंगे कि आपने जो दीपक जलाया है मंदिर में वो उसमें फूल बन जाता है। तब आप इसे देखकर घबराए नहीं और तब आप समझ लेना कि बाबा शाम और अन्य देवी देवताओं की जिनकी आप पूजा आरचना करते हैं वो आप पर पिरसन ह और आप पर उनकी किरपा बनी हुई है। नमबर दो जब हम हर दिन खाटुश्याम बाबा की पूजा आराधना करते हैं अपने घर के मंदिर में तो हम घी का दीपक जलाते हैं धूप जलाते हैं और उसके बाद पूजा करते हैं। पूजा के आखिर में हम आरती करते हैं त ज़्यादा जादा जलने लगती है तब आपको ये भी लगता है कि दीपक में शायद आग लग गई है लेकिन वो उची लो होने के कारण ऐसा लगता है आपने दीपक की बाती छोटी लगाई है पर फिर भी लो जादा है तो समझ लेना कि बाबा का आशिर वाद हमारे साथ है और हम पर उनकी किर्पा बनी हुई है बाबा श्याम ने आपकी पूजा स्विकार कर ली है आप सिर्फ सचे मन और भाव से भक्ती करें भगवान की तीसरा संकेत जिनसे हम जान सकते हैं कि बाबा की किर्पा हम पर बनी है या नहीं अगर आपको रात में सोते समय बार-बार सपना आता है, अगर आप सपने में भगवान को देखते हैं, बाबा श्याम को देखते हैं, उनकी पिर्तिमा को देखते हैं, बाबा श्याम जी की मूर्ती देखते हैं, खाटू धाम मंदिर सपने में देखते हैं, तो समझ लेना की आ आप पर बाबा की किर्पा बनी हुई है और बाबा आपकी भक्ती भाव से पिरसन है चौथा संकेद क्याई बार ऐसा मन करता है हमारा की हम इस चीज को ले लें खरीद लें लेकिन लेते समय मन में कुछ दुविधा आ जाती है और हमारा मन दूसरा हो जाता है यानि की हमारा द उसे लेने से मना करते हैं, तो कभी पैसो के आभाव में भी आकर मना कर देते हैं, कि हमारे उपर और भी करजा हो जाएगा, तब आपको परिसान नहीं होना है, इसका मतलब ये नहीं है कि भगवान बावश्याम नहीं चाहते हैं कि मेरे भक्त किसी भी तकलीफ में हो, वो बावश्याम की विसेश किर्पा है तब भगवान आपके पूजा पाट से पिरसन है जो भगवान हमेशा आपको कस्ट में पढ़ने से बचाते हैं और नहीं चाहते हैं कि आप किसी भी प्रकार के कस्ट में पढ़ जाए अगर आप उस सामान को खरीद लेंगे तो आप पर कर्जा हो जाएगा इसलिए आपका दूसरा मन उस वस्तू को लेने के लिए रोकता है क्योंकि भगवान नहीं चाहते हैं कि आप पर किसी भी प्रकार का कर्जा हो जाए और आप कस्ट में पढ़ जाएं पाचमा संकेत पाचमे संकेत से हमें ये पता चलता है कि कोई भी व्यक्ति अमीर हो या गरीब उन्हें हर जगा मान सम्मान मिलता है हर छेतर में आदर मिलता है कम मेहनत पर भी सफलता मिल रही है मान सम्मान मिल रहा है तो समझ लेना की बाबा की असीम किरपा आपके उपर बनी हुई है इसका मतलब है की बाबा शाम आपके हर परिस्तिती में खुस रखना चाहते हैं दुख हो या फिर सुख आपको हमेशा भगवान का धन्यवाद करते रहना चाहिए बड़े ही भगती भाव से पूजा करते रहना चाहिए जिन लोगों से भगवान पिरसन रहते हैं वे हर परिस्तिती में खुस रहते हैं उनके जीवन में भले ही कितना भी दुख क्यों ना हो वो हमेशा खुस ही रहते हैं उन्हें कभी भी किसी भी परेसानियों से घवराते नहीं हैं वो हमेशा हर परेसानी को हसते मुस्कुराते आसानी से पार कर लेते हैं अगर आप बाबा श्याम की पूजा आराधना कर रहे हैं और आपने पूजा में बाबा श्याम को फूल या फूल माला अरपित की हैं और पूजा करते समय अगर आपके समक्ष फूल गिर जाए उन पर चड़ाया हुआ तो समझ लेना की बाबा श्याम आपकी मनो कामना को पू खीकार कर लिया है इन संगेतों से हमें पता चलता है की बाबा क्यां का आशुरवाद हमारे साथ है नंपर साथ अगर आप अपने घर के मंदिर में पूजा पाथ करते हैं बाबा श्याम की और दूबति जलाते हैं उसके बाद अपनी पूजा समाप्त करने के बाद आरती करने के बाद दूबत्ती को आप मंदिर में रख देते हैं उसके बाद कभी कभी आपको ये देखने को मिलता होगा कि दूबत्ती का धुआ भगवान की तरफ जा रहा है वो सारा धुआ भगवान की तरफ है तो समझ लेना कि भगवान की विसेश के पा आपके उपर बनी हुई है और आपकी पूजा आराधना से बाबाश्याम पिरसंद है नमबर आठ जब हम अपने पूजा घर में बैठे हैं पूजा करने के लिए और अचानक से दरवाजे की खटखटाने की अवाज आती है तब आप इस सोच में पढ़ जाते ह है कि पूजा करते समय बीच में कैसे उठकर जाएं अगर आपके परिवार में कोई अन्य व्यक्ति है तो वो दरवाजा खोल देगा और अगर कोई नहीं है तो तब आपको जाना ही पड़ेगा और गेट पर आप देखते हैं कि कोई महमान आया हुआ है या फिर कोई ब्राम अभी निरादर ना करें और मान सम्मान करें हो सके तो खाली हात ना जाने दें अगर ऐसा हुआ है आपके साथ कभी ना कभी तब भगवान ये संकेप देते हैं हम आपकी पूजा पाठ भाव से पिरसन हैं हम आपके साथ हैं नमबर नो यदि आप अपने घर में पूजा पाठ करते हैं इस नान आदी करके और आपने सुगंद का कोई स्तमाल नहीं किया है और इत्र धूप फूल जैसी सुगंद आती है तब आप समझ लेना की भगवान का वास है आपके घर में और आप पर उनकी यसीन किरपा बनी ह हुई है जब सची भक्ति भाव से बाबाश्याम की पूजा आराधना करते हैं तो उन्हें कहीं ना कहीं इत्र फूल जैसी सुगंद आने लगती है नमबर दस जिन लोगों पर बाबाश्याम की किरपा होती है उन्हें तमाम परिस्तितियों के बारे में पहले से ही आभास हो में सामानने रहता है हर दुख को हस्ते हस्ते सहता है ऐसे लोगों पर बाबाश्याम की किरपा बनी रहती है बाबाश्याम का सर पर हात रहता है तब ही ये दुखों को सहने की छमता रखते हैं इनका बाबा कभी साथ नहीं छोड़ते हैं यदि आपके जीवन में किसी भी प आपकी पूजा से बाबा श्याम पिरसन हैं, आपकी पूजा स्विकार कर रहे हैं, क्या होता है कि कभी-कभी हमारे जीवन में दुख आ जाते हैं और हम परेसान हो जाते हैं, तब हम ये सोचते हैं कि हम भगवान की इतनी पूजा आराधना करते हैं और फिर भी हमारे जीवन में दुख ही दुख हैं और जो पूजा नहीं करते हैं वो हमेशा खुस रहते हैं, तब मनुश्य से पूजा पार्च करना छोड़ देते हैं तब आपको ऐसी गलती नहीं करनी है और पूजा पाठ करते रहना है। इस वीडियो के माध्यम से सिर्फ इतना बताना चाहती हूँ कि जीवन में कितना भी दुख क्यों न आये लेकिन भगवान कभी भी अपने भगतों को दुखी देखना नहीं चाहता है। बस आपकी वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करना न भूलें। अगर आपका कोई सवाल हो तो कमेंट में बताएं। हारे का सहारा बाबा श्य आपका कोई सब्सक्राइब करें।